अगर आप Tarot में, Occultt में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी सवाल आपके मन में है, कोई भी डाउट आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और अगर आपका Tarot Occultt में बहुत इंटरेस्ट है, अभी आप सीखने के मूड में नहीं हैं, आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें Tarot, एस्ट्रोलॉजी, इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी। और इन दोनों का ही लिंक यानी कि Tarot सर्टिफिकेशन एंड वेबिनार के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Pick-A-Card Reading. इस बारी की Pick-A-Card Reading का टॉपिक है आपकी लाइफ में अब से लेकर आने वाले पाँच साल तक क्या रहेगा, आप क्या अचीव कर पाएंगे, ओवरऑल you know आपकी लाइफ में क्या रहेगा, प्रोफेशनल फ्रंट में क्या होगा, पर्सनल फ्रंट में क्या होगा, आपको नेम फेम मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी थॉट, कोई भी कंसर्न आपके मन में रह रहा है या फिर इन्हीं चीज़ों को आप जानना चाहते हैं कि अब से लेकर आने वाले पाँच साल तक आपके पर्सनल, प्रोफेशनल या फिर ओवरऑल लाइफ में क्या रहेगा, तो ये Reading आपके लिए है। और इसी को जानने के लिए मेरे पास यहाँ पे तीन पाइल्स हैं और इन तीनों में से एक पाइल को आपने चूज़ करना है। तो यहाँ पे दो मेथड्स हैं जिसके थ्रू आप इसमें से एक पाइल को चूज़ कर सकते हैं। First is intuitive and the other one is birth month. तो सबसे पहले Intuitive मेथड के हिसाब से देखते हैं। यहाँ पर Pile 1 में हमारे पास पिरामिड है, Pile 2 में हमारे पास येलो Crystal है सिट्रीन, एंड Pile 3 में हमारे पास White Crystal है। तो आपने अभी अपनी सिचुएशन में जो भी हो रहा है पर्सनल, प्रोफेशनल, ओवरऑल लाइफ में, उसको विजुलाइज करना है। आंखें बंद करके विजुलाइज करें और आंखें खोलेंगे, जो भी पाइल आपको सबसे पहले दिखता है, सबसे पहले अट्रैक्ट करता है, आपने उसको चूज़ कर लेना है। आपने शेप से, कलर से, किसी भी चीज़ से बायस नहीं होना है। और अगर आपको लगता है मैम Intuitive मेथड डिफ़िकल्ट है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आप अपने बर्थ मंथ के हिसाब से पाइल को चूज़ कर सकते हैं। जिनका भी बर्थ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में से किसी भी मंथ में हुआ है उनके लिए Pile 1 है। और जिनका भी बर्थ मई, जून, जुलाई, अगस्त में से किसी भी मंथ में हुआ है उनके लिए Pile 2 है। और जिनका भी बर्थ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में से किसी भी एक मंथ में हुआ है उनके लिए Pile 3 है। I hope कि आपने पाइल का सिलेक्शन कर लिया है और अगर नहीं किया है आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। You can take your own time in choosing the pile. ये एक टाइमलेस Reading है, तो जब भी भी ये सवाल आपके मन में आता है, इस तरीके की एनर्जीज में आप अपने आप को पाएँ, ये Reading आपके सामने दिखती है तो आपके सवालों का जवाब आपको इस Reading में मिल सकता है। तो चलिए जी देखते हैं अब से लेकर आने वाले पाँच साल तक आपकी लाइफ में क्या रहेगा, आप क्या अचीव करेंगे।
और अगर आपने Pile 1 यानी कि Green Pyramid को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में से किसी भी एक मंथ में होता है तो ये Reading आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 1 cards क्या कहते हैं अब से लेकर 5 साल में या फिर 5 साल तक आपकी लाइफ में क्या रहेगा। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम ओवरऑल देखेंगे कि अब से लेकर 5 साल तक या 5 साल बाद आपकी लाइफ में क्या होगा, और फिर हम प्रोफेशनल, पर्सनल, नेम और फेम के हिसाब से भी देखेंगे। तो यहाँ पर ओवरऑल के लिए हमारे पास discovering truth, dream and journey, king of wands के कार्ड्स हैं। तो देखिए, ड्रीम एंड जर्नी का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है जो भी अभी आपके ड्रीम्स हैं, जो भी अभी आपकी विशेज़ हैं, डिज़ायर्स हैं, उस डायरेक्शन में आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, जर्नी कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट ड्रीम्स होंगे, कुछ के लिए कोई खास ड्रीम होगा, कुछ के लिए ओवरऑल लाइफ का ही जो भी आपका विजन है, जो भी आपका ड्रीम है, आप उसको अचीव करने के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, तो मैं कह सकती हूँ कि आप काफ़ी हद तक अपने ड्रीम्स को अचीव कर रहे हैं या फिर आपके ड्रीम्स पूरे होंगे। क्योंकि देखिए हम सब जानते हैं किंग कहीं हायर लेवल की बात करता है, एक हायर पोजीशन पे रहने की बात करता है, और ये किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है तो कहीं साथ ही साथ एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन, बहुत करेजेस, बहुत बोल्ड एनर्जीज की भी बात करता है। अब देखिए ये जनरल Reading है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। मैं यहाँ पर आपको कीवर्ड्स बता रही हूँ और आप खुद ही अपनी सिचुएशन के साथ उसको कनेक्ट करके समझ पाएंगे कि उस टाइम तक आप क्या अचीव कर पाएंगे या फिर आपकी लाइफ में क्या हो रहा होगा। तो फिर से देखिए किंग ऑफ वॉन्ड्स के कार्ड के हिसाब से देखें तो एक हायर पोजीशन, अथॉरिटेटिव पोजीशन में आप रहते हुए दिख रहे हैं और ज़िंदगी के लिए या फिर ओवरऑल ही बहुत एक जोश, बहुत एक उमंग रहती हुई दिख रही है। और देखिए जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड करेज की बात करता है, बोल्ड एनर्जीज की बात करता है। तो अगर आपका ऐसा नेचर अभी ही है तो यही चीज़ उस टाइम पे भी रहती हुई दिख रही है। लेकिन अभी अगर किसी भी चीज़ को लेकर फियर, इनसिक्योरिटी रह रहा है तो अब से लेकर 5 साल तक आप इस चीज़ को ओवरकम करते हुए दिख रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस रहता हुआ दिख रहा है खुद पे या फिर जो भी आप कर रहे हैं, और बहुत एक बोल्ड एनर्जीज भी आपके लिए रहती हुई दिख रही हैं। डिस्कवरिंग द ट्रुथ का कार्ड कहता है कि बहुत ही ट्रुथफुलनेस के साथ, बहुत ही ऑनेस्टी के साथ आप अपनी इस जर्नी को करेंगे। यहाँ पर देखिए ये कार्ड का एक और मीनिंग होता है कि आप गलत बात को नहीं टॉलरेट करेंगे, आप गलत बात के लिए आवाज़ उठाएंगे, आप सच के लिए स्टैंड लेंगे, अपनी ड्रीम्स, अपनी डिज़ायर्स, अपनी विशेस के लिए आप स्टैंड लेंगे। और अब हम देखते हैं कि प्रोफेशनल फ्रंट में क्या रहेगा। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं knight of wands and horse, और ये दोनों ही कार्ड्स सिमिलर सी एनर्जीज की बात करते हैं। हॉर्सेस पुराने ज़माने में इंसान को एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाते थे और यही एक you know ज़रिया भी होता था ट्रैवल करने का, कम्यूट करने का। तो यहाँ पर देखिए Knight of wands and horse का कार्ड कहीं चेंजेस को रिप्रेजेंट करता है, ट्रैवल को रिप्रेजेंट करता है, कहीं एक जगह से दूसरी जगह पे जाने को रिप्रेजेंट करता है। क्योंकि ये प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं तो डेफिनेटली देखिए इन कार्ड्स के हिसाब से मैं कह सकती हूँ कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में काफ़ी सारे चेंजेस रहेंगे जो आप अभी कर रहे हैं। अब से लेकर पाँच साल बाद आप या तो कम्प्लीटली कुछ और करेंगे या फिर जो कर रहे हैं उसमें बहुत सारे चेंजेस आप लेकर आएंगे। अब देखिए फिर से ये जनरल Reading है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा या फिर मैं कह सकती हूँ ये चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे। जो जॉब कर रहे हैं उनके लिए बहुत सारे चांसेस हैं कि आप जॉब चेंज करेंगे ही करेंगे, आप सेम जॉब में नहीं रहेंगे। और अगर आप सेम जॉब में भी हैं तो उसमें बहुत सारे चेंजेस होंगे। अब देखिए बहुत सारे लोग कहेंगे कि मैम पाँच साल बाद सेम जॉब में चेंजेस तो होंगे ही, बट यहाँ पर मेजर चेंजेस होते हुए दिख रहे हैं, यानी कि सिग्निफिकेंट चेंजेस जो इंसान पॉइंट आउट करके कह सकता है हाँ भाई ये चेंज हुआ, तो इस तरीके का एक एनर्जीज आप लोगों के लिए रहती हुई दिख रही हैं। Change of place, change of residence रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है या फिर लिटरली हो सकता है कि आप जगह ही चेंज कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि you know आपके प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत ज़्यादा ट्रैवल रह रही है, आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड बहुत ट्रैवल कर रहे हैं। और अगर आप बिज़नेस करते हैं तो हो सकता है कि आप जो भी बिज़नेस की जगह है, यानी कि आपका ऑफिस है, अगर आपकी फैक्ट्री है या जो भी आपकी शॉप है उसको आप चेंज कर रहे हैं, या फिर you know कोई प्रोडक्ट फॉर एग्जांपल आप अपनी शॉप में सेल करते हैं तो वो प्रोडक्ट ही आप चेंज कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ कि किस तरीके से आपका प्रोफेशनल फ्रंट में चेंजेस आ सकते हैं। तो फिर से देखिए, अगर आपकी शॉप है या फिर आप कुछ भी सेल करते हैं तो प्रोडक्ट आप हो सकता है दूसरा चेंज कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है करियर में ही चेंजेस आ रहे हैं, यानी कि आप अभी अगर इंजीनियरिंग कर रहे हैं तो उसके बाद आप अपना बिजनेस कर रहे हैं या आप you know independently कर रहे हैं। तो देखिए मैं सिर्फ और सिर्फ बता रही हूँ कि किस तरीके के से चेंजेस आ सकते हैं। तो मेजर या फिर सिग्निफिकेंट चेंजेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए water guardian and ace of cups का कार्ड है, तो डेफिनेटली डेफिनेटली आप उसी चीज़ को करेंगे अपने प्रोफेशनल फ्रंट में जिसको आप बहुत एंजॉय करते हैं, जिसके लिए आप बहुत पैशनेट हैं, जिसको आप बहुत लव करते हैं। कितनी बारी होता है ना वर्क फ्रंट पे हम ऐसा कोई काम कर रहे होते हैं, ऐसे प्रोफेशन में होते हैं जो हमारी पसंद का नहीं होता है, वो सिर्फ हम इसलिए कर रहे होते हैं क्योंकि उससे हमें पैसे मिल रहे होते हैं, उससे हमारी अर्निंग हो रही होती है और हम बड़े बोर होके बहुत you know एक अम, बुरे मन से उस चीज़ को कर रहे होते हैं, बड़ा बोरिंग हमें, हमें लग रहा होता है, बड़ा you know एक मोनोटनस सी एनर्जीज होती हैं कि भाई अब हमें ये करना ही करना है क्योंकि अब पैसा तो कमाना ही है।
और हमारे पास इतना करेज नहीं होता है कि हम जो चाहते हैं उसको परस्यू कर पाएँ। तो यहाँ पर देखिए बहुत बहुत सारे चांसेस मुझे रहते हुए दिख रहे हैं कि जो भी चेंजेस आ रहे हैं कहीं इसी डायरेक्शन में आ रहे हैं कि जो आप चीज़ के लिए पैशनेट हैं, जो प्रोफेशनल फ्रंट में या फिर जो भी करियर आपको पसंद है उसको आप परस्यू कर रहे हैं या फिर उसमें एक बिगनिंग कर रहे हैं। और देखिए हमने ओवरऑल के लिए देखा भी ड्रीम एंड जर्नी में कि आप अपने ड्रीम्स की तरफ एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको फिर से कहूँगी कि बहुत एक हैप्पीनेस, बहुत एक जॉय, बहुत एक सेटिस्फेक्शन आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। अब देखिए यहाँ पर एक भी कार्ड ऐसा नहीं है जो कि मुझे बोले कि हाँ भाई फाइनेंशियली आप बहुत ग्रेट कर रहे हैं, एंड that doesn't mean कि फाइनेंशियली आप ग्रेट नहीं करेंगे। हो सकता है कि फाइनेंशियली आप बहुत ग्रेट करें, हो सकता है आप ना करें, लेकिन जो एक हैप्पीनेस आपको मिल रही है वो इस वजह से मिल रही है कि आप जो भी काम कर रहे हैं उसको बहुत इंजॉय कर रहे हैं। यानी कि सोर्स ऑफ हैप्पीनेस मनी पैसा नहीं है, सोर्स ऑफ हैप्पीनेस सेटिस्फेक्शन है। जो चीज़ हम कर रहे हैं उसको you know हम लव करते हैं, उसके लिए पैशनेट हैं, वो हमें एक सेटिस्फेक्शन दे रही है, ये ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। तो फिर से देखिए आपको क्लियर कर दूं, हो सकता है कि आप फाइनेंशियली बहुत अच्छा करें, मैं ये नहीं कह रही हूँ, लेकिन उससे भी ज़्यादा आपको हैप्पीनेस मिलती हुई दिख रही है क्योंकि आप इंजॉय कर रहे हैं जो भी काम आप कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए water guardian and ace of cups दोनों ही कार्ड्स कहीं हैप्पीनेस जॉय की बात करते हैं, तो ये कहीं अब से लेकर पाँच साल बाद रहता हुआ दिख रहा है। क्लींजिंग वाटर्स का कार्ड कहता है अभी अगर किसी भी तरीके का you know tension है, स्ट्रेस है या फिर टॉक्सिक एनर्जीज हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, तो वो कहीं क्लींस होती हुई दिख रही हैं, वो कहीं क्लियर होती हुई दिख रही हैं। अब देखते हैं कि पर्सनल फ्रंट में क्या हो रहा है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है क्रॉसिंग ब्रिजेस। बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है पर्सनल फ्रंट में अगर कोई you know आपका लव्ड वन है जिसके साथ मनमुटाव हो रहा है, जिसके साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, या फिर किसी भी लेवल पे दूरी आई, डिस्टेंस आया, और अगर दूरी डिस्टेंस नहीं आई, आप लोग साथ में रह रहे हैं लेकिन फिर भी बहुत आप दोनों के बीच में इश्यूज हो रहे हैं, मसले हो रहे हैं, आप लोगों की आपस में बन नहीं रही है और किसी भी तरीके की अगर कॉन्फ्लिक्ट रह रही है। अब देखिए फिर से कहूँगी जनरल Reading है तो यहाँ पर मैं बहुत ब्रॉडर लेवल के लिए बता रही हूँ। I hope कि आप समझ गए कि किसी भी तरीके का अगर इशू मसला आपके किसी खास लव्ड वन या फिर रिलेशनशिप्स में ओवरऑल रह रहा है तो यहाँ पे क्रॉसिंग ब्रिजेस का कार्ड कहता है कि ये चीज़ें कहीं सॉल्व होती हुई दिख रही हैं, ये चीज़ें कहीं रिजॉल्व होती हुई दिख रही हैं। आपका आपके उस लव्ड वन के साथ पैचअप होता हुआ दिख रहा है, रिकंसिलिएशन होता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि बहुत आप दोनों के बीच में एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता हुआ दिख रहा है। और अगर अभी किसी भी लव्ड वन के साथ इशू मसला नहीं है तो उस सिनेरियो में देखिए टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि आप लोगों का बॉन्ड और स्ट्रांग हो रहा है, आपका रिलेशनशिप और स्ट्रांग हो रहा है। जिस भी लव्ड वन के बारे में सोचकर आपने ये Reading देखी है या फिर जो भी लव्ड वन अभी आपके मन में बहुत ज़्यादा रह रहा है, क्योंकि कार्ड्स वही बताते हैं जो आपके माइंड में होता है। अगर किसी खास इंसान के बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं तो कहीं उसी से ही रिलेटेड चीज़ें बहुत ब्यूटीफुल होती हुई दिख रही हैं, या फिर से मैं कहूँगी आप लोगों का बॉन्ड बहुत स्ट्रांग होता हुआ दिख रहा है और मिल के टीम वर्क के साथ, you know, एक टुगेदरनेस के साथ नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करते हुए दिख रहे हैं कि भाई अब आपको क्या करना चाहिए अपने इस रिलेशनशिप को फर्दर लेकर जाने के लिए, या फिर you know आप लोग ऑलरेडी साथ हैं तो आप दोनों अपनी लाइफ में अब कैसे चीज़ों को आगे बढ़ाएं, क्या आप लोगों को नेक्स्ट करना चाहिए। यहाँ पे ईगल का कार्ड हायर पर्सपेक्टिव की बात करता है, तो हो सकता है कि बहुत सारे आपके पर्सपेक्टिव चीज़ों को देखने के, स्पेसिफिकली यहाँ पर हम रिलेशनशिप की बात कर रहे हैं, बदलें, आप कहीं बहुत एक हायर लेवल से चीज़ों को देखें। और कहीं ईगल भी पावर पोजीशन अथॉरिटी की बात करती है और ओवरऑल एनर्जीज में भी हमने किंग के कार्ड में देखा कि एक हायर पोजीशन आपको मिल रही है। और यहाँ पे भी देखिए किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो देखिए आप ज़्यादा लॉजिकल होते हुए दिख रहे हैं, आप ज़्यादा माइंड से चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं, आप थोड़े से मैनिपुलेटिव भी या फिर थोड़े से डिप्लोमेटिकली अपने रिलेशनशिप में चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। स्पेशली देखिए जो लोग अभी बहुत इमोशनल हैं अपने किसी खास रिलेशनशिप को लेकर, या फिर ओवरऑल ही you know अपने लव्ड वंस, अपने क्लोज वंस के साथ, और आपको ऐसे लगता है कि भाई ये जो हम इमोशनल हो जाते हैं ना, इसकी वजह से बड़ा हम परेशान होते हैं और इसको हम ठीक करना चाहते हैं, थोड़ा सा हम बैलेंस लाना चाहते हैं, भाई इतना इमोशनल नहीं होना, इतना लविंग केयरिंग नहीं होना। अगर ऐसा कोई भी थॉट आपके मन में चल रहा है तो कहीं अब से लेकर पाँच साल बाद इस चीज़ को आप अचीव कर पाएंगे। किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बहुत ही क्लियरली एक you know logical, एक माइंड से चलने की बात करता है, तो ऐसी सी एनर्जीज में आप रहते हुए दिख रहे हैं। और अगर आप नहीं हैं ये, तो कोई इंसान हो सकता है आपकी लाइफ में आए जो कि आपको इस चीज़ के बारे में और अंडरस्टैंडिंग देगा, इस चीज़ को ओवरकम करने में, यानी कि इमोशनल इमोशंस और सेंटिमेंट्स को ओवरकम करने में आपकी हेल्प करेगा। तो इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पे देखिए गोल्ड फिश का कार्ड भी कहीं रिलेशनशिप्स में एक बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज रहने की बात करता है।
तो ओवरऑल ही देखिए रिलेशनशिप्स में जो एक मेजर चीज़ मुझे दिख रही है, स्पेशली अगर किसी भी लव्ड वन के साथ मन मुटाव हो रहा है तो वो रिजॉल्व होती हुई दिख रही है, और अगर नहीं भी हो रहा है तो यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड अगेन मैं कहूँगी कि जिस भी लेवल पे आपका रिलेशनशिप है उससे और ज़्यादा स्ट्रांग होता हुआ दिख रहा है। टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड शादी का कार्ड तो नहीं है, बट येस ये रिलेशनशिप में बहुत एक स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग, बहुत एक स्ट्रॉन्ग कनेक्ट होने की ज़रूर बात करता है। तो किसी भी लव्ड वन के साथ अभी आपका लव अफेयर का रिलेशनशिप है, स्पेशली अगर ये चीज़ आपके माइंड में है तो उनके साथ आपका बॉन्ड और स्ट्रांग हो रहा है और आप दोनों मिलके अपनी लाइफ में अब आगे कैसे चीज़ों को बढ़ाएं उसके बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं। एंड अब देखते हैं कि नेम और फेम के हिसाब से आपकी लाइफ में क्या रहेगा। तो यहाँ पे देखिए रीन्यूअल का कार्ड है। रीन्यूअल का कार्ड कहता है कि नेम और फेम के एरिया में अगर हम देखें तो कुछ चीज़ें एंड हो रही हैं, नई शुरुआत हो रही है, और ट्रैवलर का कार्ड भी कहीं इस डायरेक्शन में आगे बढ़ने की बात करता है। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत नेम और फेम आपको मिल रहा है, बट ये हो सकता है कि उस पॉइंट ऑफ टाइम पे या इन बिटवीन भी आपके माइंड में आ रहा है कि भाई क्या करें जैसे कि नेम और फेम अचीव करें, और आप हो सकता है कि बहुत एक हाई लेवल की नेम और फेम ना अचीव करें, बट डेफिनेटली जो भी अभी आपके you know name और फेम है उससे बेटर आप अचीव करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर हैंडशेक का कार्ड कहता है कि आप नए लोगों से हो सकता है मिलें, इसी से रिलेटेड, और असेंडिंग माउंटेन्स का कार्ड कहता है कि इससे रिलेटेड छोटे-मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं और कहीं आप इनको ओवरकम कर रहे हैं। रिन्यूअल का कार्ड इसी के कंटेक्स्ट में देखें तो कहीं इसी से ही रिलेटेड कुछ एंडिंग बिगनिंग आप कर रहे हैं, और कहीं you know मैं ये नहीं कहूँगी कि पूरी तरीके से आपने अचीव कर लिया, बट उससे रिलेटेड पॉजिटिव चीज़ें हो रही हैं। तो ये था Pile 1 आप लोगों के लिए Reading, और अगर ये Reading आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने Pile 2 यानी कि येलो क्रिस्टल चूज़ किया है, या फिर आपका बर्थ मंथ मई, जून, जुलाई, अगस्त में से किसी भी मंथ में होता है, तो ये Reading आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 2 की कार्ड्स क्या कहते हैं। अब से लेकर 5 साल तक या 5 साल में आपकी लाइफ में क्या रहेगा। तो यहाँ पे देखिए हम ओवरऑल एनर्जीज देखेंगे, फिर प्रोफेशनल फ्रंट, फिर पर्सनल फ्रंट और फिर नेम और फेम के हिसाब से देखेंगे। तो ओवरऑल के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है rejuvenating rain and tree. Tree के कार्ड में लिखा हुआ है अफेयर्स विद फैमिली। तो हो सकता है कि फैमिली पे आप ज़्यादा फोकस दे रहे हों या फिर you know family आपके लिए ज़्यादा अहम रहे।
अब देखिए, कुछ के लिए हो सकता है कि इस दौरान यानी कि अब से लेकर पाँच साल में फैमिली को आप ज़्यादा प्रायोरिटाइज़ कर रहे हैं या फिर फैमिली आपका फोकस एरिया रह रहा है, या फिर you know पाँच साल बाद ये एक सिचुएशन, ये एक सिनेरियो रहे। रिजुविनेटिंग रेन का कार्ड कहता है clear the past, heal the present. तो अभी जो भी इश्यूज आपके you know family से रिलेटेड रह रहे हैं या फिर पर्सनल फ्रंट में रह रहे हैं, वो कहीं क्लियर होते हुए दिख रहे हैं। क्लियर द पास्ट, या फिर पास्ट की वजह से कुछ भी इश्यूज मसले रह रहे हैं वो क्लियर हो रहे हैं और प्रेजेंट को हील करते हुए दिख रहे हैं या फिर प्रेजेंट हील हो रहा है। और यहाँ पे देखिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि हो सकता है कि आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं। तो देखिए, मैंने हमेशा कहा है पाइल टू कि Tarot Guidance के लिए होता है, कंसल्टेंसी के लिए होता है। अगर Tarot में हम कोई भी आउटकम देखते हैं वो हमारे हिसाब से है, यानी कि हमें लगता है यही हम चाहते थे, वेरी गुड, it means कि आप राइट ट्रैक पे हैं। लेकिन अगर हम कुछ भी देखते हैं जो हम नहीं चाहते हैं तो इसका मतलब हमें प्रेजेंट सिचुएशन में चेंजेस लाने की ज़रूरत है। हम जो कर रहे हैं शायद वो हमें उस डायरेक्शन में नहीं लेकर जा रहा है या फिर वो हमें हमारे गोल, हमारे मकसद की तरफ नहीं लेकर जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल, आप दाल चावल खाना चाहते हैं और उसके लिए आपको दाल चावल बनाने पड़ेंगे। राजमा चावल बनाएंगे तो दाल चावल नहीं मिलेंगे। इसी तरीके से जो आप कर रहे हैं उसी का ही आउटकम आपका Future होगा। तो फिर से मैं कहूँगी कि Future में अगर आपको कुछ और दिख रहा होता है तो प्रेजेंट में चेंजेस लाने की ज़रूरत होती है। और यहाँ पे देखिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि शायद आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं। अब देखिए आपकी सिचुएशन है pile two, I am sure आपको समझ में आ रहा होगा कि आपको कार्ड्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अभी अगर आपने कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ली हुई हैं या फिर पाँच साल के दौरान अगर जाने अनजाने या फिर जानबूझ के भी आप बहुत सारी अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ले रहे हैं तो उसको आप ज़रूर ऑफलोड करें, यानी कि अपने आप को इतना प्रेशराइज ना करें किसी भी चीज़ के लिए, या फिर से मैं कहूँगी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ना लें। और देखिए यहाँ पे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि इस दौरान या फिर पाँच साल बाद किसी फीमेल का बहुत ज़बरदस्त एक सपोर्ट रहेगा। ये जो क्वीन है ये बहुत करेजियस हैं, बहुत बोल्ड हैं और बहुत एंथुजियास्टिक, बहुत एक्साइटेड हैं, रहती हैं हर चीज़ के लिए। तो जो भी फीमेल हैं जिनकी तरफ से एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज रहेंगी या फिर जिनका इन्फ्लुएंस आपकी लाइफ में रहेगा, उनकी ऐसी ही एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और कुछ पाइल टू के लिए आप भी हो सकते हैं। जो भी आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली आप उनको डील कर रहे हैं, आप किसी चीज़ से डर नहीं रहे हैं और साथ ही साथ एक एंथुजियाज़म, एक एक्साइटमेंट भी बरकरार कर रहे हैं।
अब देखते हैं पाइल टू कि प्रोफेशनल फ्रंट में क्या हो रहा है। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है जर्नी बाय मूनलाइट और ये कार्ड कहता है बिलीव इन मैजिक। तो कहीं ना कहीं पाइल टू आपके लिए ज़्यादा Guidance रहती हुई दिख रही है, क्योंकि देखिए बिलीव इन मैजिक का कार्ड कहता है कि मैजिक मिराकल्स उन्हीं के ही साथ होते हैं जो उनमें विश्वास रखते हैं, और आपके साथ स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में मैजिक मिराकल्स होने के बहुत सारे चांसेस हैं, होने की बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं, लेकिन जब तक आप विश्वास नहीं रखेंगे, जब तक आपका माइंड उस चीज़ को कंसीव नहीं कर पाएगा, तब तक आप इस मैजिक को, इन मिराकल्स को नहीं अवेल कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपके लिए Guidance होगी कि जो भी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट के लिए चाहते हैं उसी से रिलेटेड आप you know एक विजन क्रिएट करें और you know इस चीज़ पे विश्वास रखें कि आप इसको अचीव कर सकते हैं, आपको ये चीज़ मिल सकती है, आपकी ये विश डिज़ायर आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड स्पेसिफिकली पूरी हो सकती है। और देखिए यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी इन्हीं एनर्जीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है कि पॉजिटिव चेंजेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकते हैं। और कहीं फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड सेलिब्रेशन की बात करता है, टीम वर्क की बात करता है, तो हो सकता है कि आपकी टीम बढ़ेगी, आपके साथ और ज़्यादा लोग कनेक्ट करेंगे जो कि आपको हेल्प कर रहे हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में। कुछ के लिए हो सकता है आप किसी के साथ मिल के काम कर रहे हैं, आप you know किसी के साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं। एंड देखिए अगेन ये card change of office, change of profession, या फिर अगेन मैं कहूँगी पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है, लेकिन साथ ही साथ मून का कार्ड कहता है कि पॉजिटिव चेंजेस होने के बावजूद, यहाँ पे मिराकल मैजिक होने के बावजूद भी कहीं आप बिना बात के वरी कर रहे हैं, बिना बात के फिक्र कर रहे हैं। और यहाँ पे ग्रेट टीचर का कार्ड अगेन आपको एक मैसेज देता है कि जो भी चीज़ें हमारी लाइफ में हमारे हिसाब से नहीं हो रही होती हैं, एक्चुअली वो हमें कुछ सिखा रही होती हैं। और मुझे लगता है कि ज़िंदगी यानी कि लाइफ सबसे बड़ी टीचर है। तो देखिए ग्रेट टीचर का कार्ड कहता है कि जो भी चीज़ें आपको सिखा रही हैं, जो भी लर्निंग्स इन द प्रोसेस आपको मिल रही हैं, उनको आपने लेना है। जैसे एक बच्चा होता है ना, अगर वो थर्ड क्लास की पढ़ाई को नहीं समझता है, एग्ज़ाम्स को नहीं क्लियर करता है, तो फिर थर्ड क्लास में ही रहता है, फिर वो फोर्थ में नहीं जा पाता है। और जब तीन चार बारी वो थर्ड क्लास में फ़ेल होता है तो फिर उसको स्कूल से निकाल देते हैं। सिमिलरली ये जो लाइफ है ना, जब भी, भी कोई चीज़ हमारे हिसाब से नहीं होती या फिर फेलियर होता है, इसका मतलब हमने सीखा नहीं। और जब हम बार-बार चीज़ों को नहीं सीखते तो फिर हम ग्रो नहीं कर पाते हैं, प्रोग्रेस नहीं होती है। तो यहाँ पर मैं आपको बोलूँगी कि जो बिना बात की फ़िक्र अगर आप अभी कर रहे हैं या फिर उस टाइम पे भी करें या इन द प्रोसेस करें, उसको आपने ज़रूर चेक करके करेक्ट करना है। क्योंकि ये जो फ़िक्र होती है ना, ये हमें आगे नहीं बढ़ने देती है, ये हमें बहुत पावर के साथ लाइफ में पीछे खींचती है। क्योंकि देखिए फिर से कहूँगी, Journey by moonlight and four of wands के कार्ड पॉजिटिव चेंजेस, पॉजिटिव चीज़ों के होने की बात करते हैं, लेकिन अगर आप फिक्र करते रहेंगे, जो चीज़ें आपको सिखा रही हैं, you know, या मैं कहूँगी जो फेलियर्स आपको सिखा रहे हैं, अदरवाइज भी जो लर्निंग्स आपको मिल रही हैं, आप उनको नहीं लेंगे तो फिर वो एक ग्रोथ, वो एक प्रोग्रेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में पाँच सालों में नहीं हो पाएगी। और फिर से कहूँगी, अगर आपने लर्निंग्स ली, बिना बात की फ़िक्र ना करी और जो पॉजिटिव चेंजेस हो रहे हैं उन पे वर्क किया, तो फिर आपकी ग्रोथ और प्रोग्रेस बिल्कुल नेक्स्ट लेवल की होगी। और यहाँ पे देखिए स्केल्स का कार्ड भी कहता है keep your life in balance, तो थोड़ा सा बैलेंस आप ज़रूर बना के चलें, या फिर हो सकता है कि अगर इन चीज़ों का आपने ख्याल रखा तो अब से लेकर पाँच साल बाद आपके प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत एक बैलेंस आएगा। अब देखते हैं कि आपके पर्सनल फ्रंट में क्या हो रहा है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट में यहाँ पर विंटर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है take care of your needs. तो यहाँ पर भी देखिए आपके लिए Guidance ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। हो सकता है कि आपका ऐसा नेचर है पर्सनल फ्रंट में आप अपनी you know needs को नहीं कम्युनिकेट कर पाते हैं, आप अपने बारे में नहीं सोचते हैं, आप सामने वाले के बारे में ज़्यादा सोचते हैं, सामने वाले की फ़िक्र ज़्यादा करते हैं और ज़्यादा गिविंग आप रहते हैं। तो देखिए यहाँ पे बहुत क्लियरली लिखा हुआ है take care of your needs. और मैंने हमेशा अपनी रीडिंग्स में बोला है रिलेशनशिप में एक मेजर रीज़न होता है प्रॉब्लम्स का, इश्यूज़ का, ब्रेकअप का, जब हम गिविंग और रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में एक बैलेंस नहीं रखते हैं, जब हम टू मच देते रहते हैं देते रहते हैं, तो फिर कहीं हम रिलेशनशिप को ख़राब कर रहे होते हैं। क्योंकि ज़्यादा नमक डालने से, या फिर मैं कहूँगी प्रोपोर्शन से ज़्यादा नमक खाने में डालने से खाना टेस्टी नहीं होता, जितना ज़्यादा होता है प्रोपोर्शन से उतना ख़राब होता जाता है खाना। एंड यहाँ पे देखिए नैरो पाथवे का कार्ड है और ये कहता है कहता है ट्रेड थॉटफुली। और यहाँ पे देखिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स का भी कार्ड कहीं बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होकर चीज़ों को डील करने की बात करता है। एक इंग्लिश की कहावत है, मुझे याद नहीं आ रही, बोलते हैं ना कि अगर आप बहुत सेफ होके चलते रहेंगे तो फिर आप ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। मैं ये नहीं कह रही कि आप बिना सोचे समझे रिस्क लें, आप केयर फ्री हो जाएं, केयरलेस हो जाएं, no, I am not saying that, but calculated risk, calculated chances हमें लाइफ में लेने पड़ते हैं अगर ग्रोथ और प्रोग्रेस हमें करनी है। तो यहाँ पे देखिए पर्सनल फ्रंट में मुझे दिख रहा है कि आप बहुत सेफ होके चल रहे हैं। और देखिए tread narrow pathway, tread carefully का कार्ड भी वही चीज़ कहता है, बहुत संभल संभल के, बहुत सोच सोच के, हर कदम फूंक फूंक के, और रिस्क नहीं लेना है, चांस नहीं लेना है, जब तक हंड्रेड परसेंट श्योर ना हो आगे नहीं बढ़ना है। तो इस सिनेरियो में देखिए आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। और यहाँ पे देखिए इसमें लिखा हुआ है एग का card success assured with good plans and hard work. तो अच्छी प्लानिंग करनी पड़ेगी अगर सक्सेस चाहिए। बहुत ही क्लियरली देखिए एग के कार्ड में लिखा है सक्सेस आपको मिल सकती है, लेकिन प्लानिंग करनी पड़ेगी, हार्ड वर्क करना पड़ेगा। मतलब हार्ड वर्क ऑब्वियसली रिलेशनशिप में ये नहीं है कि आप कुल्हाड़ी लेंगे या कुछ लेंगे और उसको ज़मीन को डिग करेंगे या कुछ इस तरीके की मेहनत, मतलब कहने का है कि एफर्ट आपको करना पड़ेगा, एक्शन इनिशिएटिव्स लेने पड़ेंगे। और इन द प्रोसेस देखिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी कहीं चैलेंजेस की बात करता है, लेकिन साथ ही साथ ये कार्ड भी सक्सेस की बात करता है। तो यहाँ पे देखिए पर्सनल फ्रंट में आप लोगों के लिए बहुत एक Guidance निकल कर आ रही है कि आप जो भी चाहेंगे वो आपको मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे एग का कार्ड भी सक्सेस की बात करता है, सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी सक्सेस की बात करता है, लेकिन दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि एफर्ट जब तक नहीं लेंगे, या फिर मैं ऐसा कहूँगी एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लेंगे, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव नहीं लेंगे, बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली जो भी आप पर्सनल फ्रंट में चाहते हैं उसके लिए आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेंगे तो आपको नहीं सक्सेस मिलेगी। लेकिन ऑन द कॉन्ट्ररी या वाइस वर्सा अगर आपने एफर्ट किया, आपने will power determination रखी, आपने एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव्स लिए, तो डेफिनेटली पर्सनल फ्रंट में जो चाहते हैं उसको आप पा पाएंगे। और मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप you know careless या केयरफ्री हो, लेकिन कैलकुलेटेड रिस्क आपको लेने पड़ेंगे। आप देखते हैं कि आपको नेम और फेम मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, अननोन ट्रेजर का कार्ड है। Unknown treasure, beneath the surface lies great bounty. और पैरेट का कार्ड बोलता है someone is gossiping about your secrets. Snake का कार्ड भी कहीं देखिए बहुत एक प्लेजेंट एनर्जीज को नहीं रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर मैं आपको यही बोलूँगी कि फेम मिल सकता है पर नेगेटिव फेम मिल सकता है। देखिए अब डरना नहीं है, इस Reading से आपने Guidance लेनी है और थोड़ा सा चौकन्ना रहना है, थोड़ा सा कॉशियस रहना है। ऐसे किसी इंसान को अपना सीक्रेट ना बताएं जिनके ऊपर आपको विश्वास नहीं है या फिर आपको लगता है कि ये आपका सीक्रेट आउट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे पैरेट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहते हैं someone is gossiping about your secrets. तो अपने सीक्रेट्स को बहुत महफूज रखें। मेरे फादर कहते थे कि अगर आप ही अपना सीक्रेट नहीं रख पाते हैं ना तो फिर सामने वाले से कोई उम्मीद नहीं होता है ना। कभी-कभी हम बहुत सारे लोगों को अपने सीक्रेट्स के बारे में बता देते हैं, बहुत सारे नहीं मतलब तीन चार लोगों को बता देते हैं। बोलते हैं जब आप नहीं रख पाए, आपने उनको बताया, तो उनका भी कोई ऐसे खास इंसान है जिसको वो बता सकते, फिर उनका भी खास इंसान है। तो अपने सीक्रेट्स को बहुत महफूज रखें, बहुत सेफ रखें, किसी को ना बताएं। और एक कहावत, बदनाम हुए तो क्या नाम नहीं हुआ, something like that, I don't remember. तो यहाँ पर मैं आपको कहूँगी कि नेगेटिव एक फेम मिल सकता है और प्लीज़ कॉशियस रहें, डरें नहीं, क्योंकि डरने से कुछ हासिल नहीं होता है। Tarot का मतलब होता ही है Guidance, आप कैसे आप अपनी चीज़ों को बेटर कर सकते हैं, इंप्रूव कर सकते हैं, तो इस चीज़ का ख्याल रखें।
एंड यस, ये थी पाइल टू आप लोगों के लिए Reading. और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। अगर आपने पाइल थ्री यानी कि White Crystal को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में से किसी भी एक मंथ में होता है तो ये Reading आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल थ्री की कार्ड्स क्या कहते हैं। अब से लेकर पाँच साल बाद या पाँच साल में आपकी लाइफ में क्या होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम ओवरऑल यानी कि इन जनरल के लिए देखेंगे, फिर प्रोफेशनल, फिर पर्सनल, फिर नेम और फेम के हिसाब से देखेंगे। तो इन जनरल के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है मिराकल्स, यानी कि ओवरऑल के लिए अगेन मैं कहूँ कि आपकी लाइफ में पाँच साल में क्या होगा। तो यहाँ पे मिराकल्स के कार्ड में लिखा हुआ है expect the wonders to emerge. तो हो सकता है कि कुछ चीज़ें आप बहुत ज़्यादा डिज़ायर कर रहे हैं, बहुत आपकी एक विश है कि ये चीज़ें आपको मिल जाएं। कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है, कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट हो सकता है, लेकिन साथ ही साथ आपको इतनी उम्मीद नहीं है, आप इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, या फिर आपको लग रहा है कि भाई पॉसिबल तो है नहीं बट चाह बहुत है, तो कहीं वही चीज़ें आपको मिलती हुई दिख रही हैं। क्योंकि देखिए मिराकल्स का मतलब तो यही होता है ना, जो चीज़ हमने एक्सपेक्ट ही नहीं करी या फिर हम चाह रहे हैं लेकिन हमें उम्मीद ही नहीं है कि हो जाएगी, वो हो रही है। तो देखिए इस हिसाब से देखें तो बहुत ही ओवरऑल ब्यूटीफुल एनर्जीज आप लोगों के लिए अब से लेकर पाँच साल में रह सकती हैं। एंड यहाँ पे टैंकेट का कार्ड कहता है सेलिब्रेशन, फन, एंजॉयमेंट। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी overall celebration, fun, enjoyment, happiness, joy आपकी लाइफ में रहती हुई दिख रही है। अब देखिए ये सबके लिए डिफर करेगा, अभी हम स्पेसिफिकली हर एरिया के बारे में देखेंगे तो ज़्यादा हमें समझ में आएगा कि ये जो फन, जॉय, हैप्पीनेस है ये एक्चुअली कौन से एरिया में ज़्यादा रह रही है। लेकिन जिस भी एरिया में रह रही है आप ओवरऑल खुश रहते हुए दिख रहे हैं, ओवरऑल you know celebrate करते हुए दिख रहे हैं चीज़ों को। और यहाँ पे देखिए एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड एक नई बिगनिंग की बात करता है, एंथुजियाज्म की बात करता है, एक्साइटमेंट की बात करता है। और एट ऑफ कप्स का कार्ड किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ने की बात करता है। तो बहुत क्लियरली ये दोनों कार्ड्स कहते हैं कि अब से लेकर पाँच साल में आप किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ेंगे। अब देखिए ये सब के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है सिंपली you know आप जिस जगह में रहते हैं उसको छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं, यानी कि आप सिटी को छोड़ के दूसरी सिटी में जा रहे हैं। कुछ के लिए कंट्री को छोड़ के दूसरी कंट्री में जाना हो सकता है। कुछ के लिए सिंपली किसी कनेक्शन, किसी रिलेशनशिप को छोड़कर मूव ऑन करना हो सकता है। कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट में जॉब हो सकती है, आपका करियर हो सकता है। करियर तो नहीं, मतलब जो आप कर रहे हैं उसको छोड़ के आप दूसरे करियर में स्विच कर रहे हैं। तो फिर से कहूँगी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली आपकी कोई आदत, आपकी कोई हैबिट हो सकती है जिसको आप छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं। और जब भी, भी ये फेज़ आएगा इमोशनली थोड़ा सा लो फील कर सकते हैं, लेकिन ये जो छोड़ के आगे बढ़ने वाली चीज़ है ये आपके लिए बहुत ब्यूटीफुल बिगनिंग लेकर आएगी। एक you know life full of enthusiasm, excitement.
ग्रोथ, प्रोग्रेस लेकर आएगी। तो यहाँ पे देखिए एक आप लोगों के लिए Guidance भी रहेगी पाइल थ्री। अभी कुछ भी अगर ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे आप स्टक महसूस कर रहे हैं, आप बहुत क्लिंग कर रहे हैं, आप बहुत अटक रहे हैं, आप you know बहुत टाइटली पकड़े हुए हैं, तो मैं आपको बता दूं, जब आप इस चीज़ को जो आपको सर्व नहीं कर रही है, जिसको आपने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है, let go करके आगे बढ़ेंगे तो बहुत अमेजिंग एनर्जीज आपकी लाइफ में आएंगी। और देखिए Tarot Guidance के लिए होता है, अगर आप क्लिंग करते रहेंगे, अगर आप पकड़ कर बैठे रहेंगे तो ये जो एक ब्यूटीफुल एनर्जीज आ सकती हैं वो नहीं आप अवेल कर पाएंगे। तो यहाँ पे फिर से कहूँगी आपके लिए Guidance होगी, प्लीज़ मूव ऑन, आगे बढ़ते रहें, किसी भी चीज़ में स्टक ना हो, किसी भी चीज़ के लिए, किसी भी इंसान के लिए रुकें ना। मैं हमेशा अपने वीडियोस में कहती हूँ, specially you know love relationship में, कि किसी भी इंसान के लिए हमें वेट नहीं करना चाहिए बियॉन्ड द पॉइंट. तो देखिए जो लोग लव अफेयर से देख रहे हैं उनके लिए ये मैसेज हो सकता है। और अगर आप जॉब में भी बहुत ज़्यादा स्टक हो जाते हैं या फिर एक आपका कंफर्ट जोन हो जाता है, किसी भी रीज़न की वजह से आप हैप्पी नहीं हैं, आप खुश नहीं हैं और आप उसी जॉब में रहते हैं, तब भी कहीं आप अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को ना कह रहे होते हैं और अपनी ग्रोथ और प्रोग्रेस को भी ना कह रहे होते हैं। क्रक्स यही है, मूव ऑन, आगे बढ़ते जाएं। अब हम प्रोफेशनल फ्रंट में देखते हैं। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द सन। द सन कहीं Tarot में हैप्पीनेस की बात करता है, जॉय की बात करता है, सक्सेस की बात करता है, नई बिगनिंग की बात करता है, बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट की बात करता है। तो यहाँ पे देखिए जो हमने मिराकल्स देखे थे और टैंकर्ड के कार्ड में जो हमने सेलिब्रेशन, जॉय, हैप्पीनेस देखी थी, वो प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है और हो सकता है पर्सनल में भी हो, अभी मैंने देखा नहीं है, बट येस प्रोफेशनल में तो डेफिनेटली रहती हुई दिख रही है। और यहाँ पे एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है आपके पास बहुत काम होगा। अब देखिए इसका मतलब यही है, कितनी बारी लोग बोलते हैं ना मैम काम ही नहीं आ रहा है हमारे पास, you know इतना, अगर स्पेशली बिजनेस होता है तो सेल नहीं हो रही है या whatever profession you are in, तो उसमें हो सकता है, हो सकता है नहीं, होगा ही, आपके पास बहुत सारा काम होगा और आप भी बहुत फोकस के साथ, बहुत कंसंट्रेशन के साथ, बहुत डेडिकेशन, डिवोशन के साथ अपना काम करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए एल्डर का कार्ड कहता है मूव बियॉन्ड एंसेस्ट्रल पैटर्न्स। तो स्पेशली ये मैसेज उन लोगों के लिए है जो लोग अपने you know family business में हैं या बाप दादा ने कुछ दे दिया, कर दिया, अब प्रोफेशन में लिटरली अगर हम देखें तो उसके बियॉन्ड जाते हुए दिख रहे हैं। और अगर हम मेंटल लेवल से देखें या इमोशनल लेवल से देखें, कभी-कभी होता है ना हम बिल्कुल उसी तरीके से चीज़ों को कर रहे होते हैं जैसे कि हमारे बड़ों ने करा, और हम कहीं इनोवेटिव तरीके नहीं अपना पाते हैं। हम जो एक नए तरीके होते हैं, नई टेक्नोलॉजी होती है, नए you know again मैं कहूँगी चीज़ें होती हैं, उनको नहीं एक्सेप्ट करते हैं, उनको नहीं यूज़ कर पाते हैं। तो यहाँ पे ये सब के लिए डिफर करेगा, लेकिन फिर से मैं कहूँगी एल्डर के कार्ड में लिखा है मूव बियॉन्ड एंसेस्ट्रल पैटर्न्स। तो जो भी पुरानी चीज़ें हैं, यहाँ पर माइंडसेट भी हो सकता है, यहाँ पे ट्रेडिशन भी हो सकते हैं, यहाँ पे फैमिली बिजनेस भी हो सकता है, यहाँ पे फैमिली लर्निंग्स हो सकती हैं, फैमिली की सोच हो सकती है, उनके बियॉन्ड आप जा रहे हैं, मतलब उनको आप तोड़ रहे हैं, आप इनोवेटिव तरीके से, नए तरीके से चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे देखिए करेज का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है। हो सकता है ये जो एंसेस्ट्रल पैटर्न्स के बियॉन्ड जाने वाली एनर्जीज हैं, ये बहुत करेज रिक्वायर कर रही हैं, यानी कि बहुत बोल्डली आपको कुछ चीज़ें करनी पड़ रही हैं, बहुत आपको हिम्मत जुटानी पड़ रही है, बहुत एक डिटर्मिनेशन will power रखना पड़ रहा है और वो आप रखते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर पीकॉक का कार्ड कहता है बिवेयर ऑफ ग्रेट प्राइड। तो देखिए हमने देखा कि प्रोफेशनल फ्रंट बहुत बहुत अमेजिंग रह रहा है और ऐसे में क्या होता है, हमें थोड़ा सा घमंड आ जाता है, हम थोड़े से एरोगेंट हो जाते हैं और जैसे ही हम एरोगेंट होते हैं, जैसे ही घमंड आता है, वैसे ही सब चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। बचपन में मेरी mother you know religious books से जो भी गॉड्स की स्टोरीज सुनाती थी, तो कोई कोई चीज़ें होती हैं ना आपके माइंड में बड़ी अटक जाती हैं। तो एक बारी वो स्टोरी सुना रहे थे किसी गॉड की, तो उन्होंने बोला कि ना गॉड को सिर्फ एक चीज़ नहीं, सिर्फ एक चीज़ नहीं, बहुत सारी चीज़ें नहीं पसंद है, एक चीज़ बिल्कुल भी नहीं पसंद है और वो है घमंड। तो वो ना जैसे अटक सा गया कि घमंड कभी नहीं होना चाहिए, ग्राउंडेड रहो और हम्बल रहो। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें। आप देखते हैं कि पर्सनल फ्रंट कैसा रहेगा। तो देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए यहाँ पर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि एक स्टेबिलिटी रहती हुई दिख रही है, सिक्योरिटी रहती हुई दिख रही है और कहीं देखिए मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों को आप इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं या फिर मनी आप खर्चा करते हुए दिख रहे हैं और ऑब्वियसली आपके पास इतने पैसे हैं कि आप खर्च कर पा रहे हैं। अगर मेरे पास पैसे नहीं है तो मैं खर्चा भी नहीं कर पाऊंगी। तो प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं। मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें आपके पास रह रही हैं, इनकी तरफ से एक सिक्योरिटी, सेफ्टी रहती हुई दिख रही है। एंड यहाँ पे देखिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है चेंजेस आ रहे हैं। अब ये चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल जो भी सिचुएशन है उससे आप आगे बढ़ रहे हैं। ये कार्ड मूव ऑन की भी बात करता है, तो कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि अभी किसी रिलेशनशिप में हैं, बहुत इश्यूज, बहुत मसले चल रहे हैं, तो हो सकता है आप या आपके पार्टनर मूव ऑन कर जाएं। और अगर you know सब कुछ ठीक है तो हो सकता है आप दोनों ही इकट्ठे मूव ऑन कर जाएं। बट ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि अभी जो भी अगर इंसान आपकी लाइफ में स्पेसिफिकली लव रिलेशनशिप से रिलेटेड दिख रहे हैं, तो आप मूव ऑन कर सकते हैं या वो मूव ऑन कर सकते हैं। और मूव ऑन करने के बाद एक स्टेबिलिटी आएगी, आप बहुत बेटर फील करेंगे, आप बहुत you know materialistic tangible चीज़ें, मनी को एक्चुअली एंजॉय करेंगे, कंफर्ट होगा, लग्जरी होगी।
और अगर हम अदरवाइज देखें भाई पर्सनल फ्रंट में तो change of place, change of residence, again देखिए हमने स्टार्टिंग में देखा आप किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं, तो ये जो एक कार्ड है ये पर्सनल फ्रंट के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। और जैसे कि मैंने आपको इन जनरल में भी बताया था, कुछ के लिए हो सकता है सिटी चेंज कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कंट्री चेंज कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि you know जो घर में आप रहते हैं उसको आप चेंज करके विद इन द सिटी दूसरे घर में शिफ्ट कर रहे हैं। तो देखिए शिफ्टिंग, मूवमेंट, चेंजेस आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहे हैं। हैप्पीनेस, जॉय, सक्सेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है। मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें, मनी, पैसे से रिलेटेड कंफर्ट आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। मैंने कहा एक बारी अच्छे से और आपको एक्सप्लेन कर दूं। और यहाँ पे देखिए टॉवर का कार्ड कहता है solid foundation, success with effort. तो पर्सनल फ्रंट में एक सॉलिड फाउंडेशन, और वो हमने क्वीन ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड में भी देखा कि स्टेबिलिटी है, सिक्योरिटी है। और वॉयेज ऑफ द हार्ट का कार्ड कहता है love flows through you and to you. तो ऐसा नहीं है कि खाली मनी और मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें हैं, पर्सनल फ्रंट में लव भी है और कहीं you know जो आप चाहते हैं, जो आपकी विश है वो आप कर रहे हैं या कर पा रहे हैं। और शैमन का कार्ड कहता है ट्रस्ट इन हायर पावर्स। तो हो सकता है कि आप यूनिवर्स पे फेथ करके या जिन गॉड को मानते हैं उन पे फेथ करके ही ये एक शिफ्ट कर रहे हैं या फिर ये एक मूवमेंट कर रहे हैं, ये एक आप आगे बढ़ रहे हैं। और यकीन मानिए आपका आगे बढ़ना आप रिग्रेट नहीं करेंगे, आप थैंकफुल रहेंगे, आप ग्रेटफुल रहेंगे कि आप आगे बढ़ गए, तो आगे बढ़ जाइएगा। अब नेम और फेम के हिसाब से देखें तो यहाँ पे डॉग का कार्ड कहता है protection from a powerful friend. तो कोई पावरफुल फ्रेंड है, हो सकता है उस टाइम पे जो आपको प्रोटेक्ट कर रहा है या फिर जो नेम और फेम आपके लिए लाने में एफर्ट कर रहा है। सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आपकी तरफ से हो सकता है उतनी एफर्ट ना हो, आप सिर्फ पॉज कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि कैसे हम कर सकते हैं। और shape shape shifter and breaking trail का कार्ड कहता है कि शायद उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आप इसी से ही रिलेटेड एफर्ट कर रहे हैं। और मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि अगर आपने एफर्ट किया तो डेफिनेटली सक्सेस मिलेगी, लेकिन अगर एफर्ट नहीं किया, सोचते रहे, प्लानिंग करते रहे, तो फिर वो एक you know name and fame जो आप चाहते हैं हो सकता है ना मिले, लेकिन एफर्ट किया तो डेफिनेटली मिलेगा। अब देखिए इन जनरल के लिए कार्ड मैं आपको रीड करना भूल गई, स्पिरिट फॉक्स, और ये कार्ड कहता है trust your talents in challenging times. तो हमने देखा एक मूवमेंट है, एक शिफ्ट है, आप आगे बढ़ रहे हैं। और किसी भी चीज़ से जब हम आगे बढ़ते हैं ना तो वो जितना भी ब्यूटीफुल हो, जो Future होता है, जो नई चीज़ें होती हैं, लेकिन हमारा पुरानी चीज़ों के साथ बहुत एक कंफर्ट जोन होता है और वो इतना आसान नहीं होता, थोड़ा सा चैलेंजेस होते हैं। और यहाँ पे स्पिरिट फॉक्स का कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि ये जो एक टाइम पीरियड होगा, फेज़ होगा, जहाँ पे आप पुरानी किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं, नई चीज़ की तरफ बढ़ रहे हैं, ये थोड़ा सा चैलेंजिंग रह सकता है। इस टाइम पे अपनी कैपेबिलिटीज़, अपनी इनर स्ट्रेंथ, अपनी कैपेसिटी और अपने टैलेंट्स के ऊपर फेथ रखें, because आपके अंदर बहुत एक टैलेंट है हर चीज़ को डील करने का, स्किल है, कैपेबिलिटी है। तो ये था Pile 3 आप लोगों के लिए Reading. और अगर ये Reading आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।